कर दिया है, अरुण जी रिकॉर्ड कर सकते हैं।
ये रिकॉर्डिंग का बटन तो हमने प्रेस किया है,
अल्ट प्लस are.
Alt plus are.
हाँ जी जी, हाँ तो लॉन्च कीजिए, किसी और ब्राउजर पर ट्राई कीजिए या फिर मोबाइल फोन से जूम ऐप डाउनलोड कर लीजिए, मोबाइल फोन से ज्वाइन कर लीजिए। Computer ऑडियो सेलेक्ट कीजिएगा या फिर ऑडियो अलाउ कर दीजिए। मोबाइल फोन से करते हैं तो ऑडियो अलाउ करना पड़ेगा, system से करते हैं तो आपको आ, करना पड़ेगा, क्या बोलते हैं, Computer ऑडियो, Computer ऑडियो करना पड़ेगा। क्रोम से कर रहे हैं क्या आप? तो हो सकता है क्रोम में दिक्कत हो तो आप मोजिला या फिर इंटरनेट एक्सप्लोरर से कर रहे हैं। सॉरी। तो आज हम बात कर रहे हैं प्रोटेक्शन की। कि प्रोटेक्शन मतलब कि हम चाहते हैं कि जो हमारा जो वर्कशीट है, हमारा जो सीट है, ऐसे शीट्स को हम कोई हम हमारे अलावा कोई इसमें किसी भी तरह का चेंजिंग ना कर सके, कोई भी इसमें कोई डिलीट विलीट नहीं कर सकता, ठीक है। तो उस केस में हम इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और जाएंगे प्रोटेक्ट शीट, और प्रोटेक्ट शीट में यहाँ पे पासवर्ड डाल देंगे।
हम्म
पासवर्ड डाल के जैसे आप ओके करेंगे या एंटर प्रेस करेंगे तो आपसे पूछेगा कंफर्म पासवर्ड। अब एक बात ध्यान रखिएगा अरुण जी, अगर आप पासवर्ड देते हैं तो एक छोटी सी बात ध्यान रखिएगा कि अगर पासवर्ड भूल जाते हैं तो पासवर्ड रिकवर नहीं होगा,
हम्म हम्म, अच्छा।
ठीक है। यहाँ पे साफ साफ मेंशन है, if you if you lost and forget the password it can not be recovered.
जी। hmm.
हालांकि इसके अलावा हमारे पास कुछ और ऐसे टूल्स हैं जैसे जो एक्सटर्नल टूल्स हम डाउनलोड करते हैं जो पासवर्ड क्रैक कर देता है, लेकिन वो भी हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं देता है पासवर्ड को क्रैक करने,
अच्छा।
ठीक है।
ठीक।
और हमने पासवर्ड को कंफर्म कर दिया। अब मैं अपने सीट पे किसी भी तरह का कोई चेंजिंग नहीं कर सकता। जब चेंजिंग अगर करना होगा तो वापस हम इसको अनप्रोटेक्ट करेंगे, इसमें पासवर्ड डालेंगे,
और हम्म
उसके बाद इस पे कर सकते हैं। लेकिन पासवर्ड डालने के बाद हम इसको कॉपी जरूर कर सकते हैं, ठीक है सर।
हम्म,
जैसे मान लीजिए आपने प्रोटेक्ट शीट कर दिया, पासवर्ड डाल के ओके कर दिया, तो यहाँ पे हम इसको सिलेक्ट करके कॉपी, भले चेंज ना करें लेकिन सिलेक्ट करके हम कॉपी कर सकते हैं।
अच्छा।
अब यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि हम कॉपी, हम चाहते हैं कि यूजर से देखे या प्रिंट आउट ले, कॉपी ना करें।
ठीक है, कॉपी न करो।
कॉपी भी ना हो।
तो उस केस में क्या करेंगे, कॉपी ना होगा तो क्योंकि कॉपी को रोका नहीं जा सकता है excel, क्योंकि कॉपी excel का पार्ट नहीं है। कॉपी किसका पार्ट है? क्लिपबोर्ड का पार्ट है। तो कॉपी को रोकना पॉसिबल नहीं है excel. तो कॉपी करने के लिए क्या जरूरत पड़ती है जिसके बगैर कॉपी नहीं हो सकता है? Arun ji, select, Right, selection.
Selection selection.
तो आपने शायद गौर किया होगा जब हम पासवर्ड देते हैं
हम्म
तो यहाँ पे बहुत सारे चेक बॉक्स दिख रहे हैं।
हम्म
इसमें ऊपर हेडिंग दिया हुआ है कि allow all user for this worksheet to, और allow all user for this worksheet to,
hmm हम्म सेलेक्ट लॉक।
ठीक है। मतलब क्या होता है कि पासवर्ड डालने के बाद यूजर क्या क्या कर सकता है इसका परमिशंस होता है। जैसे कि हमने फॉर्मेट सेल कर दिया तो पासवर्ड देने के बाद भी कलरिंग कर सकता है। क्या हुआ सर,
अच्छा। हम्म
क्या प्रॉब्लम आ रही है?
ये दो जो सेलेक्ट सेलेक्टेड होते हैं, selected select lock the cell and select unlock cell, ये बाय डिफॉल्ट रहता है excel का? हेलो।
हाँ, तो ये डिफॉल्ट जो है सिलेक्ट लॉक सेल और सिलेक्ट अनलॉक सेल होता है। अब लॉक सेल और अनलॉक सेल क्या होता है इसके बारे में हम थोड़ा आगे जानेंगे।
अच्छा।
फिलहाल इससे हम ये समझ रहे हैं कि इससे हमारा एरिया सिलेक्ट हो रहा है, ठीक है,
हम्म हाँ।
इससे हमारा एरिया सिलेक्ट,
सेलेक्ट हो गया।
समझ गए।
हम्म
तो हमने इस सिलेक्शन को यहां से रिमूव कर दिया। अब हम कहीं पे क्लिक ही नहीं कर सकते हैं, तो सिलेक्ट करिए, कॉपी क्या करेंगे, क्या सर?
हम्म ऊपर के सारे हाइड हो गए।
हाँ, उल्टा नहीं सोचा,
कॉपी तो कॉपी तो ऑन हाइड है सर।
कॉपी कंट्रोल सी करेंगे तो एक सेल कॉपी होगा, तो एक सेल कॉपी क्या फर्क पड़ता है,
अच्छा।
ठीक है।
हाँ।
अब हम एक पर्टिकुलर एरिया को तो हमने एक यहाँ पे कीजिए कि हमने एक पर्टिकुलर एरिया हमने कलर्ड किया। मैं चाहता हूँ इस पर्टिकुलर एरिया को सिलेक्शन से बाहर, मतलब प्रोटेक्शन से बाहर कर, ठीक है। मैं चाहता हूँ कि रेस्ट ऑफ एरिया कोई भी काम कर सके, कोई काम ना कर सके, माफ कीजिए, ठीक है, लेकिन इस पे काम कर सके।
हम्म।
तो जब हम पासवर्ड डालते हैं तो आप एक ऊपर देखते होंगे लिखा हुआ है कि यहाँ पे protect worksheet and content of locks. अब लॉक सेल अनलॉक सेल क्या है, अब इसके बारे में जानने की जरूरत आ गई है। हर एक सेल डिफॉल्ट उसकी प्रॉपर्टी लॉक्ड होती है। कहाँ पे? राइट क्लिक कीजिए, फॉर्मेट सेल पे जाइए और इसके लास्ट वाला टैब जो आपका है प्रोटेक्शन टैब, उसकी हम बात करें।
अच्छा, लॉक।
तो ये हमारा लॉक्ड है, ठीक है।
हम्म।
अगर मैं इसको हटा दूं तो लॉक्ड होगा। तो जिस जिस पे लॉक्ड सेल है पासवर्ड उसी को प्रोटेक्ट करेगा फॉर the writing, समझ गए? हटा दोगे तो पासवर्ड उसको लॉक नहीं करेगा।
हम्म।
तो मैंने क्या किया, अपने इस येलो एरिया को सिलेक्ट किया और राइट क्लिक करके मैं फॉर्मेट सेल पे गया और इसका लॉक्ड हमने हटा दिया। तो इस येलो एरिया के अलावा हर सेल लॉक्ड है, यही येलो एरिया हमारा अनलॉक्ड है।
अनलॉक।
अब मैं इसमें पासवर्ड डालता हूं, क्योंकि यहाँ साफ साफ मेंशन है कि ये प्रोटेक्शन जो होती है सिर्फ लॉक सेल का होता है। तो पासवर्ड डालने के बाद क्या होगा कि रेस्ट ऑफ इस एरिया पे मैं टाइपिंग नहीं कर पाऊंगा, लेकिन इस पे टाइप कर पाऊंगा। लेकिन सिर्फ टाइप ही कर पाएंगे, इसके अलावा कोई और चीज नहीं कर पाएंगे जो कि ऊपर दिया हुआ है।
समझ गए?
हम्म
अब इसी का उल्टा अगर हम करना चाहें कि हमने सिलेक्ट किया पूरे एरिया को और मैंने यहाँ से इसको रेड कलर दे दिया, मैं चाहता हूं कि इस पूरा एरिया हमारा लॉक्ड रहे और सिर्फ एरिया अनलॉक्ड रहे। तो ये अनलॉक्ड लॉक उल्टा करना चाहता हूं कि रेड एरिया लॉक्ड हो, rest of red area unlocked हो। जैसे कि हमने बताया कि डिफॉल्ट हर एक सेल लॉक्ड होता है, तो हमने पूरी सीट को सिलेक्ट कर लिया इंक्लूडिंग रेड एरिया। हमने कैसे सिलेक्ट किया? इस वन और ए के बीच में यहाँ इसके ऊपर हमने कर्सर रखा तो पूरा सीट हमारा सिलेक्ट हो गया।
हम्म
फिर राइट क्लिक, हम फॉर्मेट सेल पे जाते हैं और मैंने यहाँ से इसकी लॉक्ड को हटा दिया।
हम्म
अभी इंक्लूडिंग रेड एरिया हमारा पूरी सीट अनलॉक्ड है, मतलब पासवर्ड की कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है।
लॉक।
फिर मैंने इस पर्टिकुलर एरिया को सिलेक्ट किया, राइट क्लिक किया और हम फॉर्मेट सेल में जाएं और इसको हमने लॉक्ड कर दिया। लॉक्ड करके हमने इसको ओके कर दिया। और ये सब अप्लीकेबल कब होगा? जब तक कि हम सीट में पासवर्ड नहीं डालते। जैसे सीट में पासवर्ड डाले तो यहाँ पे काम होगा, बट यहाँ पे काम आपका नहीं।
हम्म
ठीक है,
हम्म हम्म।
Without sir.
ना ना ठीक।
नहीं सर।
अब इसमें आगे बढ़ते हैं। अब इसका बेनिफिट क्या है चलिए बताते हैं आपको। जैसे कि मैं data एक data एंट्री करता हूं, जैसे कि नेम, मैंने quantity, M R P, amount,
हम्म हम्म
commissions, total, date and time.
हम्म।
तो इसमें क्या है कि अमाउंट जो है वो है quantity multiply by M R P, G S T amount का हमारा अठारह परसेंट और कमीशन जो है हमारा two percent of the amount और टोटल इन सब का टोटल है। ये फॉर्मूला होता है, तो हमने इसको सेलेक्ट करके नीचे तक ड्रैग कर दिया, ठीक है।
हम्म।
अब क्या है कि जब मैं टाइप करता हूँ, इसमें डाल दिया नाम पूजा, क्वांटिटी हमने डाला ट्वेंटी एट और यहाँ पे ट्वेंटी, और जैसे हम टैब मारेंगे तो आप देख रहे हैं कि ऑटोमेटिक होता है, फिर कर्सर ले जाके मुझे यहाँ डालना पड़ता है।
हम्म।
तो हर बार मुझे चार कॉलम को स्किप करना पड़ता है, मतलब कि चार सेकेंड हमारा वेस्ट होता है लगभग।
सर इसका शॉर्ट की बताएंगे डेट और टाइम का?
कंट्रोल सेमीकोलन करते हैं तो आपका डेट आता है, कंट्रोल शिफ्ट सेमीकोलन करते हैं तो टाइम आता है।
शिफ्ट और semicolon.
Control semicolon for time, control shift semicolon for date.
अच्छा,
उल्टा बोल दिया मैंने सर,
डेट के लिए कंट्रोल और सेमीकोलन
हाँ
और टाइम के लिए shift and control shift semicolon.
ठीक है।
हम्म हम्म।
हेलो।
कुछ बोल रहे हैं सर? हेलो, कुछ बोल रहे हैं सर?
ना ना, मैं नहीं बोल रहा हूँ।
नहीं सर।
चलिए स्टार्ट करते हैं,
हम्म,
आगे बढ़ते हैं। तो इसमें हमें क्या करना है कि मैं चाहता हूं कि कोई भी पर्सन इसको मतलब दिक्कत होता है, तो हमने पहले पूरे सेल को सिलेक्ट किया। जो मेथड हमने इसमें अपनाया है ना, वही मेथड यहाँ अपनाएंगे कि हम पूरे को सिलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक करेंगे और जाएंगे फॉर्मेट सेल में और इसकी लॉक को हटा देंगे।
ठीक है। हम्म,
और फिर हम इसी पर्टिकुलर एरिया को सिलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक फॉर्मेट सेल और वापस इसको लॉक लगा।
हम्म,
और हम यहाँ पे राइट क्लिक करते हैं, प्रोटेक्ट शीट पे जाते हैं और यहाँ हम पासवर्ड देते हैं, लेकिन यहाँ लॉक्ड सेल को अनचेक कर देते हैं। मैं बोलता हूँ सिलेक्शन जो है हमारा जो सिलेक्शन हो वो जो सिलेक्ट हो वो सिर्फ अनलॉक सेल जहाँ हमें टाइप करना है वहीं पे। अब मैं यहाँ पे कोई नाम लिखता हूँ, जैसे लिख दिया ओम, और आप देखिए टैब मारूंगा तो डायरेक्ट हमारा डेट जंप मारेगा, ठीक है। और यहाँ पे टाइम दे, यहाँ पे तो हमें इतना नहीं लिखना पड़ा ना। माने कि अगर मैं आपको सिंपल भाषा में समझाऊं कि आपने एक फॉर्म बनाया, प्लीज म्यूट कर लें, कि हमने यहाँ पे मान लीजिए यहाँ पे हमने दिया नेम, यहाँ दिया रोल, यहाँ दिया मार्क्स। और मैं चाहता हूँ कि जब मैं एंटर प्रेस करूँ तो कर्सर नीचे के बजाय कर्सर यहाँ जंप करे या फिर यहाँ जंप करे, ठीक है। तो मैं कंट्रोल प्रेस करते हुए इन तीनों को सेलेक्ट करूंगा, कंट्रोल प्रेस करते हुए इन तीनों को सिलेक्ट करूंगा और सबसे पहले मैं राइट क्लिक करके फॉर्मेट सेल में जाके मैं इसकी लॉक को हटा दूंगा ताकि इस पे टाइपिंग हो सके। फिर जब पासवर्ड डालेंगे तो इसमें मैं सिलेक्ट लॉक सेल को अनचेक कर देता हूं कि भाई लॉक सेल ना हो, अनलॉक सेल ही हो। तो क्या होगा कि मेरा कर्सर जो है इन तीनों के अलावा कहीं मूव नहीं करेगा और टाइपिंग हमारी इन तीनों पे होगी। क्लियर है सर? कोई डाउट इसमें? अरुण जी कोई डाउट नहीं होनी चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैंने म्यूट कर दिया हुआ है, आप अनम्यूट करके अपने सवाल क्वेश्चन पूछ सकते हैं।
अच्छा,
डाउट तो नहीं है ना सर?
म्यूट ना ना डाउट नहीं है। मैंने ये एग्जाम्पल आपका मैंने पहले भी अदर वीडियो में देखा है
ठीक है।
जैसे। हाँ।
अब इसमें आगे हम बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट ऑप्शन हमारा है कि जैसे हम लोग data में कुछ करते हैं तो हम फॉर्मूला वगैरह बना लेते हैं। तो मान लीजिए मैंने सम का फॉर्मूला ले लिया, मैं चाहता हूँ कि मेरा कोई फॉर्मूला देख ना सके, ना देख सके ना फॉर्मूला देख ही ना सके। तो जहां जितना एरिया में फॉर्मूला लगा है उतना एरिया को सिलेक्ट कीजिए, राइट क्लिक, फॉर्मेट सेल, और इसके लॉक्ड के नीचे हिडन होता है, इस हिडन पे क्लिक करके ओके कर दीजिए। अब पासवर्ड डाल दीजिएगा तो ये आपका कोई फॉर्मूला नहीं देख पाएगा। देखिए इसमें आपको बावन ऊपर दिख रहा है बट इसमें नहीं दिख रहा है।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मैं चाहता हूं कि मेरे एक ही सीट पे दो या दो से अधिक तरह का पासवर्ड लगे। जैसे मेरे पास दो स्टाफ है, उनके दो एक ही फाइल पे काम करते हैं, स्टेटस वगैरह अपडेट करते हैं, मिस्टर ए और मिस्टर बी मान लीजिए। तो मिस्टर ए हो गया, ए, ए, मिस्टर ए का काम है इस पे अपना स्टेटस को डालना और मिस्टर बी जो है अपना स्टेटस इस पे डालते हैं। मुझे कुछ ऐसा करना है कि मिस्टर ए मिस्टर बी की data पे छेड़छाड़ ना कर सके और मिस्टर बी मिस्टर ए के data पे छेड़छाड़ ना कर सके। तो इसके लिए जाना पड़ेगा आपको रिव्यू में। पहले आप मिस्टर ए वाले एरिया को सिलेक्ट कर लीजिए और यहाँ आइए allow edit range, allow edit range पे न्यू पे आइए और यहाँ पे आप अपना पासवर्ड डाल दीजिए, पासवर्ड कोई डाल दीजिए, हाँ पासवर्ड एंड ओके। फिर अगेन न्यू पे आइए और इस पे क्लिक करके मिस्टर बी वाला जो एरिया है वो मिस्टर बी का एरिया को आप सेलेक्ट कर लें और इस पे आप पासवर्ड डाल दें। इसे पासवर्ड डाले, कोई और पासवर्ड डाले एंड अप्लाई करें एंड ओके करें। अब ये पासवर्ड अप्लीकेबल नहीं हुआ है, पासवर्ड अप्लीकेबल होगा जब मैं इस पे पासवर्ड डालूंगा सीट को, तो प्रोटेक्ट शीट करेंगे यहाँ पे और यहाँ पे पासवर्ड डाल के ओके कर दीजिए। मैं इन दोनों एरिया के अलावा कहीं टाइप नहीं कर सकता, लेकिन जैसे इस एरिया पे जाऊंगा मुझसे पासवर्ड पूछेगा। ठीक है, मैं पासवर्ड डाल दिया तो मैं टाइप जो है सिर्फ इस एरिया पे करूंगा। अगर मैं इस पे टाइप करने की कोशिश किया तो अगेन मुझसे पासवर्ड पूछेगा। और जैसे मैं सेव करके फाइल क्लोज कर दिया, फिर अगेन कभी ओपन करूंगा तो फिर अगेन पासवर्ड पूछेगा। मतलब कि अभी आपका मिस्टर ए के एरिया अनलॉक्ड है कब तक, टिल्ड ओपन, जब तक ये ओपन है। जैसे क्लोज होगी तो सेव करे ना करे, जैसे क्लोज होगी वापस लॉक लग जाएगा। ठीक है सर, क्लियर है सर, कोई डाउट इसमें? चलिए अब इसमें बात आती है कि कोई भी पर्सन मेरे सीट को डिलीट कर सकता है, डिलीट कर सकता है। मैं चाहता हूं कि कोई भी पर्सन मेरे सीट को ना, सीट की तरह कोई चेंज ना कर सके। तो यहाँ आपके रिव्यू में ही आपका प्रोटेक्ट वर्कबुक होता है, इसमें आप पासवर्ड डाल के ओके कर दें तो आप आप क्या कोई भी किसी सीट को ना इंसर्ट कर सकता है नया शीट, ना डिलीट कर सकता है, ना रिनेम कर सकता है, कुछ भी नहीं कर सकता। मैं सीट के ऊपर किसी भी तरह का वो चेंजेस नहीं।
नहीं करता। हम्म
अब बात करते हैं फाइल की ओपनिंग पासवर्ड। ओपनिंग पासवर्ड, जैसे आपका फाइल बिल्कुल नया है, आप चाहते हैं कि इसमें पासवर्ड लगाए ताकि बिना पासवर्ड कोई ओपन ना कर सके, तो सेव एज कीजिए। सेव एज करते समय आप ब्राउज जाइए और यहाँ टूल्स के अंदर आपका जनरल ऑप्शन, टूल्स के अंदर जनरल ऑप्शन है, उस पर आप password to open and password to modify डालिए। पासवर्ड टू ओपन मतलब कि वो जब तक वो पासवर्ड नहीं डालेगा तब तक ओपन नहीं कर पाएगा। तो पासवर्ड टू मॉडिफाई मतलब कि बिना पासवर्ड के वो एडिट मोड में ओपन नहीं कर पाएगा। अगर पासवर्ड नहीं है तो वो उसको ओपन कर पाएगा किस मोड में, रीड ओनली मोड में। ठीक है। लेकिन बात आती है कि फाइल तो सेव एज करना पड़ेगा, बट मेरा फाइल तो ऑलरेडी सेव है, मैं सेव एज करके डिफरेंट नाम नहीं बनाना चाहता हूं।
हम्म
तो उस केस में क्या करेंगे कि आप यहाँ इन्फो के अंदर जाएंगे और इन्फो में आपका यहाँ होता है, यहाँ देखिए प्रोटेक्ट वर्कबुक, और यहाँ होता है एनक्रिप्ट विथ पासवर्ड। यहाँ आप अपना पासवर्ड डाल सकते हैं, ठीक है, लेकिन ओपनिंग पासवर्ड से
हम्म।
हेलो
हेलो,
सर, एक बार फिर से अ, वो कीजिएगा।
क्या ओपनिंग पासवर्ड पासवर्ड वाली?
हाँ सर, एक्चुअली अभी मैं ज्वाइन किया था।
हाँ ठीक है, मैं बताता हूँ। बेसिकली ओपन, जैसे आप मान आप फाइल को चाहते हैं कि ओपन कोई ना कर सके बिना पासवर्ड के, दो केसेस हैं। अगर आपकी फाइल ऑलरेडी सेव्ड है तो आप यहाँ इसमें इन्फो के अंदर में आप प्रोटेक्ट वर्कबुक में एनक्रिप्ट विद पासवर्ड से कर सकते हैं।
ठीक है। लेकिन पासवर्ड नहीं है तो आप सेव एज करते समय भी डाल सकते हो। तो सेव एज करते समय डालने से क्या होगा, टूल्स में जाके जनरल ऑप्शन में कि आपका पासवर्ड टू ओपन और पासवर्ड टू मॉडिफाई दोनों आप डाल सकते हो। ठीक है,
हम्म।
क्लियर है। ये हमारा प्रोटेक्शन मेथड था, और जिन्होंने लेट ज्वाइन किया है उनको आज की रिकॉर्डिंग में भेज दूंगा, तो उससे आप देख लीजिएगा। ठीक है, कल हम डिस्कस करेंगे Data fill and sorting के बारे में।
ठीक है sir.
हेलो।
हाँ बोलिए। ठीक है, तो आज हमने डिस्कस किया प्रोटेक्शन, थोड़ा सा छोटा टॉपिक था, आप इस पे कीजिए, छोटा टॉपिक था बट बहुत इंपॉर्टेंट था, आगे चल के हमें काफी ज्यादा इसका इस्तेमाल करना होता है। इसमें आप अच्छी तरह से प्रैक्टिस कर लें। छोटी मोटी डाउट के लिए आप कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, बड़ी डाउट होगा आप लिख लीजिएगा और कल की क्लास स्टार्ट होने से पहले मुझसे पूछ लीजिएगा। ठीक है, और बाकी जो लेट ज्वाइन किए उनको मैं रिकॉर्डिंग भेज देता हूँ।
ठीक है सर।
Okay.
ठीक है सर।
Okay bye, good night.
ये रिकॉर्डिंग तो मेरी हो गई होगी।
जिनकी रिकॉर्डिंग हो गई है उनकी नहीं, जिन्होंने नहीं लेट ज्वाइन किए हैं, दो लोग लेट ज्वाइन किए हैं उनके लिए बोल रहा हूँ।
Hello. Okay sir.